Hi everyone, welcome back to another most important video of chemistry on your favorite YouTube channel JR College. तो दोस्तों आ जाते हैं फिर से केमिस्ट्री का एक और बेहतरीन लेक्चर लेके। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा चैप्टर नंबर सिक्स जिसका नाम है Redox Reaction, ये चल रहा था और लगभग आज और एक और लेक्चर लगेगा और ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा आपका। इसके पहले कई सारे चैप्टर्स ऑलरेडी मैंने पढ़ा रखा है, तो वो भी वीडियोस हमारे इस चैनल JR College पे प्रेजेंट है और कई सारे और वीडियोस अलग-अलग चैप्टर्स के हमारे मेन चैनल JR Tutorials पे भी प्रेजेंट है, तो वहां से भी आप सर्च करके पढ़ाई कर सकते हो। तो Redox Reaction में कई सारी चीजें हमने देख ली, जैसे कि what do you mean by Redox Reaction, क्या होता है Redox Reaction, उसके अंदर ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर क्या होता है, और ऐसे कई अनगिनत टॉपिक्स हमने पिछले लेक्चर तक कंप्लीट कर लिया था। आज हमारा लेक्चर नंबर थ्री होने वाला है, जिसमें दो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे इस पूरे चैप्टर का, जो कि है स्टॉक नोटेशन एंड दूसरा है balancing of the Redox Reaction. ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, इसको अगर आप समझ लोगे तो बहुत सारी चीजें जो इसके बेस पे पूछी जाती है, क्वेश्चंस हो चाहे न्यूमेरिकल्स हो, वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे। लेकिन इसके पहले अगर आप हमसे सोशल मीडिया पे नहीं कनेक्टेड हो तो हमें फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, हमारे ऑफिशियल पेज JR Tutorials को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, साथ में हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने कई सारी चीजें डिस्कस की थी, जैसे हमने ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है वो निकालना आपको दिखा दिया था, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन नंबर अगर आपको आ गया है तो स्टॉक नोटेशन भी निकालना आपको आ जाएगा, बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। तो पहले ये समझते हैं कि what do you mean by stock notation. Stock notation का मतलब क्या होता है, बेसिक टर्म का मतलब क्या होता है। तो देखो, एक चीज हमने सीखा था कि जो भी ऑक्सीडेशन नंबर होता है that represents the oxidation state of that particular atom. ये हमने देखा था, कोई भी चीज का हम ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं, बहुत सारे रूल्स थे वो हमने देखे थे, लेकिन वो ऑक्सीडेशन नंबर क्या रिप्रेजेंट करता है, वो रिप्रेजेंट करता है आपका ऑक्सीडेशन स्टेट एटम का। जो भी एटम दिया रहेगा एक पर्टिकुलर रिएक्शन के अंदर, एक पर्टिकुलर केमिकल इक्वेशन के अंदर, उसका वो क्या कर रहा है, ऑक्सीडेशन स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहां पे क्या हो रहा है कि स्टॉक नोटेशन जो रहेगा, जो भी ऑक्सीडेशन नंबर रहेगा या फिर जो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा उस पर्टिकुलर एटम का, अगर उस चीज को हम रोमन न्यूमेरल में लिख दे और उसको पैरेंथेसिस में ले ले, पैरेंथेसिस यानी इस तरीके का ब्रैकेट, ठीक है, अगर उसको पैरेंथेसिस में नंबर लिख दे, जैसे समझ लो किसी पर्टिकुलर एटम का ऑक्सीडेशन नंबर है वन, तो उसको हम लोग रोमन न्यूमेरल में वन ऐसा लिखेंगे, किसी का टू है तो हम लोग इस तरीके से टू लिखेंगे, किसी का थ्री है तो हम लोग इस तरीके से लिखेंगे। तो जो आपका रोमन न्यूमेरल्स होते हैं, रोमन नंबर, उसमें हम लोग को लिखना है with the help of parenthesis, तो उसी नोटेशन को हम लोग बोलते हैं स्टॉक नोटेशन, ठीक है। और जो भी केमिकल सिंबल रहेगा वो उसके साथ जुड़ा हुआ रहेगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जुड़ा हुआ रहेगा। तो मैं कुछ एग्जांपल्स लेकर आया हूं, वैसे आपको मैं बताऊंगा कि कैसे लिखते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन आपके दिमाग में ये चीज क्लियर हो जाना चाहिए, what do you mean by stock notation. It is nothing but the representation of the oxidation number, that is that represents the oxidation state of that atom in the form of Roman numericals in the parenthesis is known as the stock notation, ठीक है। Simply this is the representation, इसी को हम लोग स्टॉक नोटेशन बोलते हैं। और एक और उसका छोटा सा डेफिनेशन क्या बोलते हैं कि जो स्टॉक नोटेशन है ये क्यों इस्तेमाल किया जाता है, मतलब क्या जरूरत पड़ गई, ऑलरेडी ऑक्सीडेशन नंबर तो था ही, क्योंकि मेन हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर को ही, ऑक्सीडेशन स्टेट को ही हम लोग रोमन नंबर में लिख रहे हैं, तो इसका जरूरत क्या है, तो इसका जरूरत यह है कि इससे हम लोग को पता चलता है पर्टिकुलर एटम का ऑक्सीडेशन नंबर और साथ में जो भी ऑक्सीडेशन हो रहा है कि रिडक्शन हो रहा है, इसका आइडेंटिफिकेशन करने में हेल्प होता है। यानी कि with the help of stock notation, अगर आपने स्टॉक नोटेशन को देखा तो उससे ही आप आइडेंटिफाई कर पाओगे कि whether that reaction is oxidation reaction और रिडक्शन रिएक्शन, ये आप पता लगा पाओगे। और एक सबसे मुद्दे की बात यह है कि ये जो पूरा स्टॉक नोटेशन का खेल है ना, ये सिर्फ और सिर्फ होता है मेटल्स के अंदर, याद रखना। मतलब मेटल वाले जो स्टॉक होते हैं, यानी मेटल वाले जो एटम्स होते हैं उसी के अंदर होता है, यानी कि जो चार्ज रहेंगे ऑब्वियसली ऑक्सीडेशन जो नंबर रहेंगे वो ऑब्वियसली पॉजिटिव रहेंगे, ये आपको पता चल गया। ठीक है, अब यहां पे ध्यान देना, क्वेश्चन हमें दिया हुआ है यहाँ पे क्या बोल रहा है कि find the stock notation of that particular chemical equation, ये समझ लो दिया हुआ है। अब पहली बात तो जैसे इसने बोला, क्या बोला डेफिनेशन ने कि हमारा जो भी केमिकल इक्वेशन या फिर केमिकल फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो दिया रहेगा उसमें हम लोग को सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना पड़ेगा। मुझे बताओ क्लोरीन का कितना होता है, क्लोरीन का कितना होता है, माइनस वन होता है, ठीक है। तो ऑरम एयू मतलब ऑरम यानी गोल्ड, गोल्ड का कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल सा फंडा है यार इसका। क्लोरीन का होता है माइनस वन, लेकिन यहाँ पे तीन क्लोरीन है, three multiply by minus one is minus three, तो ऑरम का कितना हो जाएगा, प्लस थ्री। समझ में आ रहा है। क्लोरीन का होता है माइनस वन, टू है तो two multiply by minus is minus two, मतलब टिन का, एस एन का मतलब होता है टिन, तो टिन का हो जाएगा माइनस टू, ठीक है, सॉरी प्लस टू, माफ करना, प्लस टू हो जाएगा। वैसे क्लोरीन का होता है minus one, four multiply by minus one is minus four इसका, तो इसका हो जाएगा प्लस फोर, क्योंकि एक रूल हमें पता है the sum of all the oxidation number in a particular molecular formula और a chemical equation is equal to zero. ये हमने पढ़ा हुआ है रूल्स ऑफ ऑक्सीडेशन नंबर। तो इन दोनों को प्लस करके जीरो होगा, इन दोनों को प्लस करके, इन दोनों को प्लस करके, सबको प्लस करके जीरो होगा, करके देख लो। Plus four minus one multiply four is minus four, plus four minus four zero. तो इस प्रकार से चीजें होती है। चलो इसका स्टॉक नोटेशन लिखेंगे हम लोग, ठीक है। ये तो मैंने सबसे पहले उनको ऑक्सीडेशन नंबर को असाइन कर दिया, ऑक्सीडेशन स्टेट पता चल गया। अब उसको हम लोग को लिखना कैसे है, जैसे मैंने बोला उसको हम लोग कैसे लिखते हैं, रोमन न्यूमेरिकल में लिखते हैं। तो रोमन न्यूमेरिकल मतलब एयू लिखा, एयू मतलब गोल्ड लिखा, क्या है इसका ऑक्सीडेशन स्टेट, प्लस वन ना, तो हम लोग इसको ब्रैकेट बना के यानी पैरेंथेसिस बना के वन लिख दिया, और ये जो सीएल लिखा हुआ है उसके बाजू में लिख दिया सीएल, खत्म। ये जो आपने लिखा AU one CL, ये है आपका ऑक्सीडेशन, माफ करना, ये है आपका स्टॉक नोटेशन, ठीक है। वैसे इसको कैसे लिखोगे, AuCl3 को लिखोगे AU ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री, मतलब one two three line Roman number लिख दिया और Cl3 लिख दिया। उसके बाद नेक्स्ट, ठीक है, इसका कलर मैं चेंज करता हूं, SnCl2, इसको कैसे लिखोगे, Sn लिखा, टिन लिखा, ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है यानी कि टू लिख दिया रोमन में, और उसके बाद ये क्या है Cl2 लिख दिया Cl2, ठीक है। एंड लास्ट है SnCl4, कितना है Sn का, प्लस फोर है, तो Sn रोमन न्यूमेरिकल में फोर कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं फोर, और ये है Cl4, साथ में लिख दिया Cl4, खत्म कहानी। ये जो आपने लिखा इसको देखिए, this is nothing but the stock notation. अब बोलो कितना इजी, देखने में कितना हार्ड लगता है कि नहीं यार, हमको लगता है यार क्या है, कैसे होगा, क्यों होगा, लेकिन यार ये इतना इजी चीज होता है कि अगर आप इसको देखोगे तो लिटरली आपको बहुत ज्यादा इजी लग रहा होगा, ठीक है। अब एक और चीज है कि ये जितनी भी चीजें हो रही है मेटल्स में हो रही है, तो आप देख पा रहे हो ये एयू यानी गोल्ड मेटल्स ही होता है, एसएन टिन ये भी मेटल होता है, ठीक है, और इनके पास प्लस ही चार्ज आएंगे क्योंकि मेटल्स के केस में प्लस चार्ज ही आते हैं, करेक्ट है। अब एक और चीज जो हमको बोला था कि ये स्टॉक नोटेशन का इस्तेमाल क्यों होता है, जैसे हम लोग को क्वेश्चन आता है ना कि why it is necessary to find out a stock notation and why how it is used, तो क्वेश्चन का सवाल का जवाब क्या था कि हमें इससे यह पता चलता है कि उस चीज का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है। तो अगर आपको कोई पूछेगा ऑरम का ऑक्सीडेशन स्टेट वन, ऑरम का ऑक्सीडेशन थ्री, यहां पे इस इस पर्टिकुलर रिएक्शन में, इसमें टिन का ऑक्सीडेशन टू, एसएन का टिन का फोर, तो इससे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं। लेकिन एक और चीज आइडेंटिफिकेशन में हेल्प होता है, ऑक्सीडेशन है कि रिडक्शन है वो पता चलेगा। वो कैसे होगा, मान लो कि ये दोनों रिएक्शन को कंसीडर करो, फर्स्ट वाला और सेकंड वाला, इन दोनों को रिएक्शन को अगर आप देखोगे, ध्यान देना इस चीज को जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, अगर आप देखोगे तो यहां से यहां जो रिएक्शन हो रहा है इसमें ऑरम के पास प्लस वन चार्ज है और इसके पास थ्री चार्ज है, बराबर प्लस थ्री चार्ज है, यानी कि ये वन पे है और ये थ्री पे है, करेक्ट है। तो इससे क्या पता चला कि हमारा और जो ऑरम है यानी गोल्ड जो है वो वन से लेके थ्री पे जा रहा है with the help of stock notation and with the help of oxidation number, वो प्लस वन से प्लस थ्री पे जा रहा है। तो मैंने आपको एक रूल बताया था, कभी भी याद रखना कि अगर मान लो कि एक नंबर लाइन है मेरे पास, आ, ऐसे बताता हूं मैं आपको, ये नंबर लाइन है zero one two three four, plus वाला, ठीक है, प्लस वाला, प्लस वन प्लस ये सब वाला, और यहां पे minus one minus two minus three है मान लो। तो कभी भी याद रखना अगर कोई चीज इस तरफ जा रहा है यानी नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहा है तो वो होता है ऑक्सीडेशन। क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन, यानी कि वो पॉजिटिव की तरफ जा रहा है, मतलब उसके अंदर से निगेटिविटी निकल रही होगी, यानी lose of electron, loss of electron को ही हम लोग ऑक्सीडेशन बोलते हैं ना। क्या बोलते हैं दोस्तों? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब ऑक्सीडेशन, ये हमने स्टार्टिंग में पढ़ लिया ऑक्सीडेशन रिडक्शन के अंदर, ठीक है। वैसे अगर कोई पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जा रहा है तो वो क्या होगा? रिडक्शन होगा। क्यों? क्योंकि अगर वो पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ जा रहा है मतलब उसके अंदर निगेटिविटी और ऐड हो रही होगी, तो निगेटिविटी ऐड हो रही है मतलब इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है, मतलब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो रिडक्शन का मतलब क्या है? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। इस तरीके से याद रख सकते हो, ठीक है। अब यहां पे आ जाओ जो मैं बता रहा था, तो ये प्लस वन से प्लस थ्री पे जा रहा है मतलब और पॉजिटिव हो रहा है, और पॉजिटिव हो रहा है मतलब निगेटिविटी निकल रहा है, मतलब क्या हो रहा है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये ऑरम वन से लेके ऑरम थ्री तक जो जा रहा है, मतलब ये जो रिएक्शन है AuCl से AuCl3 तक जा रहा है, ये कौन सा रिएक्शन है? ये हम लोग बोल सकते हैं कि भैया ये है आपका ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ये आपका क्या है? ऑक्सीडेशन रिएक्शन। पहचान लिया, इसको पहचानो। अगर मान लो इस तरफ से हो रहा है, अब मैं ऐसा नहीं लेता हूं, ऐसा लेता हूं, इस तरफ से ले रहा हूं, तो मान लो SN4 से SN2 पे जा रहा है, यानी कि टिन फोर स्टॉक नोटेशन से टिन सेकेंड स्टॉक नोटेशन पे जा रहा है। तो इस केस में क्या हो रहा है, फोर से टू पे गया, यानी प्लस फोर से, यहाँ पे प्लस फोर था, यहाँ पे प्लस टू था, तो प्लस फोर से प्लस टू पे गया। मैं पॉजिटिव फोर पे था और मैं पॉजिटिव टू पे गया, तो कहीं ना कहीं मैं कम जा रहा हूं, मतलब कहीं ना कहीं मेरे अंदर निगेटिविटी आ रही होगी, तभी तो मैं कम चला गया ना। प्लस फोर पे बैठा था, अब प्लस टू पे आ गया यार, तो कहीं ना कहीं मेरा इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, मेरे पास आके जुड़ रहा है, तभी तो ये क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। समझ में आ गया? तो इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि whether that particular reaction is oxidation और reduction with the help of stock notation. उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज भी बड़े आराम से अच्छी तरीके से मैंने समझाने की कोशिश कर दी है। क्लियर समझ में आ गया होगा तो प्लीज अच्छा कमेंट कर देना कि yes sir we understood the stock notation. Okay, चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं, असली खेल पे आते हैं, जो कि बहुत ही मजेदार टॉपिक है, बैलेंसिंग ऑफ Redox Reaction. अब ये है क्या, बैलेंसिंग का मतलब क्या होता है? बहुत ही खतरनाक भी बोलूंगा, इजी भी बोलूंगा, कंफ्यूजिंग भी बोलूंगा और सिंपल भी बोलूंगा। मिक्स इमोशंस क्यों दे रहा हूं मैं? क्योंकि डिपेंड करता है ये आपको किस तरीके से समझ में आ रहा है। चीजें हैं सिंपल, चीजें बस दिमाग में रखनी है और उसके अकॉर्डिंगली प्लान करते जाना है। बचपन में आपने नाइन्थ या टेंथ में पढ़ा होगा balancing of the chemical equation, ये शायद टेंथ में था जहां तक मुझे याद है, balancing of the chemical equation, जिसमें आपको एक केमिकल इक्वेशन दिया होता था और आपको ये चेक करना होता था कि जो रिएक्टेंट्स है उसके जो नंबर ऑफ एटम्स रहेंगे, जो प्रोडक्ट है उसके जो नंबर ऑफ एटम्स रहेंगे, वो दोनों इक्वल है कि नहीं। अगर नहीं होते थे हमें कुछ मल्टीप्लाई करना पड़ता था, बस सिंपल होता था। लेकिन ये थोड़ा सा उससे नेक्स्ट लेवल का है। तो इसमें जनरली दो मेथड्स होते हैं Redox Reaction को बैलेंस करने के लिए, दो मेथड्स होते हैं to balance the redox reaction. First method is known as the oxidation number method. ठीक है, फर्स्ट मेथड को क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन नंबर मेथड। और उस ऑक्सीडेशन नंबर मेथड के अंदर बहुत सारे रूल्स आ जाते हैं कि किस तरीके से पहला स्टेप क्या है, दूसरा स्टेप क्या है। तो उसके मैंने शॉर्टकट बना रखा है OACOH। अब इसको याद कैसे करोगे, OACOH ऐसा याद रख लो, OACOH oxidation number से करना है, OACOH ऐसा याद रख सकते हो, लेकिन एक मैंने शॉर्टकट निकाला है, ओए अक्षय चल ओपन है। अब ये क्या हुआ, मतलब मान लो राहुल है, अब राहुल अक्षय को, अक्षय ने राहुल को पूछा, पहले अक्षय ने राहुल को पूछा, क्या पूछा अक्षय ने राहुल को कि भाई अगर स्कूल ओपन होगा ना तो ही मैं जाऊंगा। तो इधर अक्षय, राहुल अक्षय को रिप्लाई करता है, पहले अक्षय ने राहुल को पूछा, अब राहुल अक्षय को रिप्लाई करेगा, ओए अक्षय चल ओपन है, मतलब वो बोल रहा है कि चल भाई ओपन है स्कूल, चल जाते हैं। तो ओए अक्षय चल ओपन है, यानी O A C O H, ओए अक्षय चल ओपन है, ऐसा आप याद रख सकते हो। अब इसका यूज क्या है, क्या इसका मतलब ओ ए एक्स से क्या है, ये रूल क्या है, ये मैं बताऊंगा थोड़ी देर में, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा उसके लिए। दोनों मेथड बताऊंगा आज ही। तो पहला हो गया ऑक्सीडेशन नंबर मेथड, अगर उससे करोगे तो ओ ए सी ओ एच से कर सकते हो। और दूसरा है हाफ रिएक्शन मेथड। ठीक है, हाफ रिएक्शन मेथड को एक और नाम आयन इलेक्ट्रॉन ऐसे कुछ तो नाम है उसका, मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं। तो एच ए सी ओ एच ये इसका शॉर्टकट है याद रखने का। तो एच ए सी ओ एच का मतलब आप कुछ भी लगा सकते हो, जैसे ओ ए सी एच का ओ अक्षय चल ओपन है, वैसे कोई दूसरा लड़का होगा, एक रोहन नाम का लड़का होगा, बोलेगा हाँ अक्षय चल ओपन है। <laughs> ठीक है, तो इस तरीके से याद रख सकते हो। ठीक है, तो ओ अक्षय चल ओपन है, हाँ अक्षय चल ओपन है, बस सिंपल सी तरीके से याद करना है। तो पहला हम लोग एक एक करके करेंगे। तो पहला मेथड हम ले रहे हैं ऑक्सीडेशन नंबर मेथड। ध्यान से देखना, बहुत इंटरेस्टिंग और मजेदार चीज है। तो ऑक्सीडेशन नंबर मेथड एग्जैक्टली क्या होता है, इसको थोड़ा सा हम लोग बारीकी से और ज्यादा डिटेल में हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। चलो, रूल्स क्या बोलता है, पहले एक नजर डालते हैं रूल्स के ऊपर और उसके बाद सीधा मैं बढ़ता हूं एग्जांपल जो मैं लेकर आया हूं उसको हम लोग कराएंगे। तो देखो रूल क्या बोलता है, सबसे पहले रूल ये बोलता है कि जो भी आपको केमिकल इक्वेशन दिया रहेगा उसको आपको लिख लेना है। ये तो बहुत सिंपल है, जस्ट जो भी दिया रहेगा आपके एग्जाम के पेपर में वो आपको उतार देना है, सेम कॉपी कर देना है, ये हो गया। दूसरा, राइट द ऑक्सीडेशन स्टेट और एवरी एटम, मतलब हर एटम का ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना है जो कि हम लोग को आता है। हमने ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकालते हैं वो हमने सीखा हुआ है, तो हम हर एक एटम के ऊपर क्या लिखेंगे, उसका ऑक्सीडेशन नंबर यानी ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे, ये भी हो जाएगा। उसके बाद हमारा शुरू हो रहा है यहाँ पे रूल OACOH वाला, क्योंकि ऑक्सीडेशन नंबर मेथड है तो हम लोग करेंगे OA अक्षय चल ओपन है, तो OA पहला O आएगा, यानी पहले हम लोग ऑक्सीडेशन है या रिडक्शन है उसको आइडेंटिफाई करेंगे और उस केमिकल इक्वेशन को वापस से लिखेंगे। ये हम लोग करेंगे, कैसे करना है बताता हूं, पहले रूल समझ तो लो। उसके बाद हम ए करेंगे यानी OA अक्षय, एटम बैलेंस करेंगे, जो भी एटम दिया रहेगा जिसके अंदर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहा हो, दूसरे एटम के ऊपर हाथ नहीं लगाएंगे। कैसे पता चलेगा कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन है, लॉस या फिर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, उससे पता चलेगा। बताता हूं कैसे, टेंशन मत लो। तो एटम को बैलेंस करना है, कैसे करना है बताता हूं। उसके बाद ठीक है, उसके बाद हमें ये देखना है चेंज हो रहा है क्या, क्या चेंज हो रहा है, ऑक्सीडेशन नंबर चेंज हो रहा है क्या, अगर हो रहा है तो उसको बैलेंस करना इंपॉर्टेंट है। तो OA अक्षय चल हो गया और ओपन है OH साथ में करना है, यानी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को लास्ट में बैलेंस कर देना और इस तरीके से आपका केमिकल इक्वेशन बैलेंस हो जाएगा। तो ये हमारा पहला रूल है ऑक्सीडेशन नंबर मेथड का। कैसे करते हैं उसके लिए एग्जांपल लाया हूं यहां पे, जो कि दिख रहा है आपको। क्वेश्चन इस तरीके से आपको एग्जाम में दिया रहता है कि balance the chemical reaction by oxidation number method, और अगर कोई मेथड नहीं दिया है तो आप अपनी मर्जी जो भी अच्छा लगेगा आप कर सकते हो। ये भी इजी है और इसके बाद जो हम लोग पढ़ने वाले हैं हाफ रिडक्शन, हाफ रिएक्शन मेथड, वो भी बहुत इजी है। तो बताऊंगा एक एक करके, लेकिन इसको पहले समझते हैं। तो सबसे पहले कोई क्वेश्चन दिया रहेगा तो हम लोग को क्या करना है दोस्तों, जैसे मैंने बोला उस पूरे के पूरे क्वेश्चन को सेम टू सेम यानी केमिकल इक्वेशन को उतार लेना है। कैसे उतारेंगे, उतार लो इसको, सी यू ओ यानी copper oxide plus ammonia gives copper plus nitrogen plus पानी यानी एच टू ओ। ये हो गया पहला रूल, केमिकल इक्वेशन को उतार लिया। दूसरा रूल क्या था कि हम लोग को क्या करना है, दूसरा रूल ये था कि हम लोग को उसका ऑक्सीडेशन नंबर हर एक का लिखना है। तो हर एक का ऑक्सीडेशन नंबर लिखते हैं हम लोग, लिखेंगे कैसे लिखेंगे, ग्रीन कलर लेता हूं, लिखता हूं। अब मुझे बताओ ऑक्सीजन का कितना होता है, मुझे एक चीज पता है कि ऑक्सीजन जो होता है दोस्तों उसका जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो होता है माइनस टू, ठीक है। तो कॉपर का बैलेंस करने के लिए क्या हो जाएगा, प्लस टू, बराबर। हाइड्रोजन का कितना होता है दोस्तों, माइनस वन। हाइड्रोजन का जो होता है दोस्तों वो कितना होता है, सॉरी प्लस वन होता है, ठीक है। और उसको ये one plus one multiply by three, plus one multiply by three, three हो गया, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, नाइट्रोजन हो गया आपके लिए माइनस थ्री, ठीक है। फिर हमने डिस्कस किया था कि कोई भी अगर इंडिविजुअल है तो वो जीरो होता है, तो ये इंडिविजुअल है कॉपर, सी यू है ना ये, सी यू, ठीक है, याद रखना कॉपर है सी यू, सी यू, जो कोई थोड़ा फोर जैसा लिख रहा है, अच्छे से लिखता हूं इसको।
ठीक है, अब दिख रहा है कॉपर Cu इंडिविजुअल है जीरो हो गया, N2 भी इंडिविजुअल है जीरो हो गया इसका ऑक्सीडेशन नंबर H2O, ठीक है, तो H2O कितना हो जाएगा, एक चीज हमें पता है बहुत अच्छी तरीके से कि ग्रीन लेता हूं, हाँ, कि ऑक्सीजन माइनस टू होता है, ठीक है, हाइड्रोजन कितना हो जाएगा बताओ, ऑब्वियसली ना प्लस कर प्लस वन हो जाएगा ना, प्लस वन ही होता है ना हाइड्रोजन, यहां पे भी प्लस वन लिखा तो ये प्लस वन हो जाएगा, two multiply by plus one is two, two minus two is zero. तो इस प्रकार से हमने क्या कर दिया, हमारा जो ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर जिसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेशन नंबर, वो हमने असाइन किया। पहला काम क्या किया, इक्वेशन को लिखा, दूसरा काम उसके ऊपर ऑक्सीडेशन स्टेट को लिख दिया, ठीक है, ये एक काम हो गया। तीसरा रूल क्या था हमारा, अगर आप देखोगे तीसरा रूल था कि हमें यह चेक करना था कि जो ऑक्सीडेशन है या फिर रिडक्शन है उसके हिसाब से हमें उसको आइडेंटिफाई करके उस केमिकल इक्वेशन को वापस से लिखना था। करेक्ट है कि नहीं, समझ में आ रहा है? तो हम लोग क्या करेंगे कि वो ऑक्सीडेशन हो रहा है कि रिडक्शन हो रहा है, किसका हो रहा है, वो हम लोग को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। अब मुझे बताओ किस चीज का इसमें ऑक्सीडेशन हो रहा होगा, किस चीज का रिडक्शन हो रहा होगा। जैसे हमको पता है कि ऑक्सीडेशन का मतलब होता है लूज ऑफ इलेक्ट्रॉन और रिडक्शन मतलब होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहां पे अगर आप नोटिस करोगे, थोड़ा सा मैं इसको ना और नीचे लेके आता हूं, यहाँ पे थोड़ा सा ना आपको कॉम्प्लिकेटेड लगेगा, मैं थोड़ा सा नीचे लेके आता हूं इसको। अब मैं थोड़ा कलर भी चेंज कर लेता हूं, ये कलर ले लेता हूं। अगर आप देखोगे कॉपर के ऊपर नजर डालो आप, कॉपर के ऊपर, ठीक है, तो कॉपर के ऊपर नजर डालोगे तो कॉपर के पास प्लस टू है और यहां पे जो कॉपर दिख रहा है आपको ये है आपका जीरो, यानी प्लस टू से जीरो पे चला गया। तो हमारा वही सेम टेबल पे आ जाओ जो हमने आपको बताया थोड़ी देर पहले। देखो प्लस टू था, प्लस टू से जीरो पे आ गया, प्लस टू से जीरो पे आ गया, मतलब कहीं ना कहीं इस डायरेक्शन में जा रहा है तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। प्लस टू में था, अब मैं जीरो पे चला गया, मतलब कहीं ना कहीं मैं अभी निगेटिव की तरफ जा रहा हूं, मतलब मेरे पास गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है मतलब कहीं ना कहीं मैं क्या हूं, मैं हो रहा हूं रिडक्शन। तो यहां पे कॉपर का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, इससे मुझे एक चीज पता चल गया, कॉपर का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। वैसे यहां पे अमोनिया अगर आप देखोगे, अमोनिया के अंदर H तो प्लस वन है, यहाँ पे भी H प्लस वन है, ऑक्सीजन यहाँ पे माइनस टू, यहाँ पे माइनस टू, तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन से मुझे कोई लेना देना नहीं है, मुझे लेना देना है नाइट्रोजन से। तो नाइट्रोजन माइनस थ्री है और यहाँ पे जो नाइट्रोजन है वो जीरो हो गया, तो माइनस थ्री से जीरो पे जा रहा हूं। तो यहाँ पे वापस से टेबल पे अगर मैं आता हूं, जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, तो माइनस थ्री से जीरो पे आ रहा हूं, मतलब इस डायरेक्शन में जा रहा हूं, तो इस डायरेक्शन में जा रहा हूं, मतलब मेरा इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है ना। माइनस थ्री था, मैं निगेटिव में था, अब जीरो की तरफ जा रहा हूं, मतलब पॉजिटिव की तरफ जा रहा हूं, मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, मतलब ये क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो इससे मैं क्या बोल सकता हूं कि कहीं ना कहीं मेरा जो नाइट्रोजन है उसका हो रहा है ऑक्सीडेशन। तो हमने क्या कर लिया, हमारा जो ऑक्सीडेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, उसको मैंने आइडेंटिफाई कर लिया, ठीक है, समझ में आ गया। उसको क्या कर लिया है मैंने, आइडेंटिफाई बहुत अच्छी तरीके से कर लिया। ओके दोस्तों, अब मुझे इस पर्टिकुलर इक्वेशन को वापस से लिख लेना होगा, ठीक है, वापस से लिख लेते हैं हम लोग, समझ लो, समझ रहा हूं, C U O plus N H three, वापस लिखना है, वापस लिख सकते हो, नहीं लिखोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूं वापस लिखना है तो आप लिख सकते हो। ये मैंने अच्छी तरीके से वापस इसको लिख के दिखा दिया, क्लियर।
क्लियर हो गया। और जो मेन मेन चीजें हैं उसको आप लिख दो, हमको ऑक्सीजन से मतलब नहीं है, कॉपर का मतलब है, तो कॉपर का प्लस टू है, यहाँ पे कॉपर का जीरो है, यहाँ पे नाइट्रोजन का माइनस थ्री है, यहाँ पे नाइट्रोजन का जीरो, इससे ही मतलब था, ठीक है, हमारा मतलब इसी से था। तो हमारा, हमको पता चल गया कि कॉपर का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, नाइट्रोजन का हो रहा है ऑक्सीडेशन। अब हमें जो हमारा रूल है, रूल के हिसाब से चलेंगे तो ये हो गया हमारा, ठीक है, वापस से केमिकल इक्वेशन लिख लिया। अब हमें एटम को बैलेंस भी करना है, ठीक है ना, हमें एटम को बैलेंस करना है जिसका ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रहा होगा, ये हमारा ए रूल है, ठीक है ना, ओए अक्षय, तो ओए हो गया हमारा जिसमें हमने आइडेंटिफाई कर लिया, ठीक है, कि भाई ऑक्सीडेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। ए यानी कि हमें एटम को बैलेंस करना है। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे यहां पे कॉपर एक है, यहां पे भी कॉपर एक है, यहां पे नाइट्रोजन एक है, लेकिन यहां पे तो नाइट्रोजन दो है, ये N2 है, तो मुझे इस नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए मुझे यहां पे टू मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, टू मल्टीप्लाई किया। इस तरीके से मैंने क्या किया, एटम को यहां पे बैलेंस किया। कोई अक्षय में एटम को क्या करना था, बैलेंस करना था, तो मैंने इस एटम को नाइट्रोजन को बैलेंस किया। बाकी देखो सेम है, बाकी ये इस, इससे हाइड्रोजन ऑक्सीजन से मेरे को मतलब भी नहीं है, हमें सिर्फ कॉपर और नाइट्रोजन से मतलब है, क्योंकि यही ऑक्सीडेशन या फिर रिडक्शन कर रहे हैं, करेक्ट है। अब यहां पे अगर आप देखोगे तो यहां पे कॉपर एक है, यहां पे भी कॉपर एक है, मैं ऑक्सीडेशन नंबर की बात नहीं कर रहा, मैं एटम की बात कर रहा हूं। कॉपर एक है, कॉपर एक है, दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन, यहां तक क्लियर हो गया, कोई परेशानी आप लोग को नहीं होगी। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट रूल पे जाना है जो कि हमारा सी, ये हो गया हमारा। अब सी पे जाना है, सी क्या है, write change in oxidation and balance it, मतलब जो भी चेंज हो रहा है ऑक्सीडेशन का उसको लिखना है और बैलेंस करना है। इसको मैं थोड़ा सा और नीचे लेके आता हूं, देखो ध्यान से। रूल नंबर थ्री क्या बोलता है, हमें देखना है और बैलेंस करना है, ठीक है। तो यहां पे अगर आप देखोगे इस चीज को, तो कॉपर की हम लोग बात कर रहे थे, कॉपर का क्या है, प्लस टू से जीरो पे आ रहा है, ठीक है। तो यहां पे जो total change in oxidation number अगर हम बात करें, ठीक है, अगर आप देखोगे ध्यान से, ठीक है, चलो देखो, total change in oxidation number कितना हो रहा है यहां पे, यहां पे प्लस टू है, यहां पे जीरो है, मतलब कितने का फर्क है, सिर्फ टू का फर्क है, करेक्ट है। टोटल चेंज इन ऑक्सीडेशन यहां से यहां कितना है, टू, और यहां पे जीरो, तो कितने का फर्क है, दो का फर्क है, लिख दिया। वैसे ही नीचे का अगर मैं नाइट्रोजन की बात करूं तो यहां से नाइट्रोजन की बात करूंगा तो यहां पे total change, total change in oxidation number यहां पे कितना है, यहां पे नाइट्रोजन कितना है, देखो ऑक्सीडेशन नंबर की बात हो रही है यहां पे, तो ये पॉजिटिव चार्ज है ना, माइनस थ्री, ठीक है, यहां पे देखो यहां पे पॉजिटिव चार्ज है, माइनस थ्री है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो टू मल्टीप्लाई बाय माइनस थ्री कितना है, सिक्स है, और यहां पे जीरो है, तो टोटल कितना हो गया, सिक्स। समझ में आ रहा है कैसे बोल रहा हूं। यहां पे कॉपर का देखो, कॉपर का कैसे किया हमने, ये प्लस टू था, ये जीरो था, तो टू हो गया। यहां पे माइनस थ्री है, लेकिन ये टू मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, टू मॉलिक्यूल है ना, तो two multiply minus three is minus six, तो यहां पे माइनस सिक्स है और यहां पे जीरो है, ठीक है, तो दोनों में फर्क कितना है, सिक्स का फर्क है, तो वो हमने लिख दिया। अगर आप देखोगे हमारा रूल क्या बोलता है चेंज वाला, सी वाला कि write change in oxidation number, जो कि हमने लिख दिया, लेकिन उसको बैलेंस भी तो करना है, तो हम उसको बैलेंस करेंगे। चेंज तो मैंने लिख दिया, चेंज इन ऑक्सीडेशन नंबर यहां पे टू है, किसके लिए, कॉपर के लिए, नाइट्रोजन के लिए कितना है, सिक्स है, लेकिन इसको बैलेंस करना है, तो बैलेंस करने के लिए मुझे इस ऊपर वाले को सिक्स लाना है, ये सिक्स है तो इसको भी सिक्स करना पड़ेगा, तो अगर मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, सिक्स बन जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये एक्स्ट्रा चीज मैंने लिखा, मल्टीप्लाई बाय थ्री किया तो मेरा सिक्स आ गया। तो इस तरीके से हमने क्या किया, हमारे इस पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन नंबर के चेंज को बैलेंस कर दिया, जो कि हमारा रूल नंबर सी बोला था। तो ओ अक्षय चल, ये तीन चीज हो गया। अब लास्ट वाला क्या है, ओ अक्षय चल ओपन है, तो ओपन है का मतलब क्या है हमारे लिए कि बैलेंस ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन। तो अब वापस से आपको ये इक्वेशन को लिख देना है, जो कि हम लिखेंगे। अगेन हमारा जो केमिकल इक्वेशन है दोस्तों, उसको वापस से मैं लिख लेता हूं। कैसे लिखूंगा, ये सी यू ओ लिखा plus two molecule of N H three लिखा, सी यू लिखा, प्लस एन टू लिखा, प्लस एच टू ओ लिखा। ये हमारा मेन केमिकल इक्वेशन है जो कि मैंने यहां पे लिख दिया है। करेक्ट है कि नहीं? यहां पे कोई दिक्कत थी आपको, कोई परेशानी थी? कोई दिक्कत की और कोई परेशानी की यहां पे बात नहीं है। अब मुझे एक बात बताओ कि जब, हाँ एक और चीज बताना चाहता हूं आपको कि जब मैंने इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री किसको मल्टीप्लाई किया है मैंने, किसको मल्टीप्लाई किया है थ्री, ऑक्सीडेशन नंबर किसका है, कॉपर का, तो कॉपर पे मैंने थ्री मल्टीप्लाई किया है, करेक्ट है, तभी तो बैलेंस हुआ है ना। तो मतलब कहीं ना कहीं मैंने कॉपर वाले को क्या किया है, थ्री से मल्टीप्लाई किया है, तो कॉपर वाले को थ्री से मल्टीप्लाई किया मतलब थ्री कॉपर, थ्री कॉपर, यहां पे थ्री एडिशन हो जाएगा, तो यहां पे भी आपका थ्री आ जाएगा और यहां पे भी आपका थ्री आ जाएगा। समझ में आया? क्योंकि मैंने थ्री तो अपने मन से लिया ना, ताकि मैं इसको बैलेंस बना सकूं। तो ये थ्री जो मैंने डाला है वो कॉपर को मल्टीप्लाई होएगा, क्योंकि ये कॉपर का ही चल रहा था ऑक्सीडेशन नंबर, तो मैंने थ्री मल्टीप्लाई किया तब जाके वो बैलेंस हुआ। तभी तो देखो three plus three multiply by two six और सिक्स और ये जीरो, ठीक है, समझ में आ रहा है? Three multiply by zero is zero, तो थ्री और सिक्स और जीरो is nothing but six, तो इस तरीके से आ रहा है। ये हो गया हमारा। अब हमारा हमको लास्ट वाला जो रूल था ये कि balance the oxidation, oxygen and hydrogen, तो अब इसमें ऑक्सीजन को भी हाइड्रोजन को भी बैलेंस करना है, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को भी बैलेंस कर दो, ठीक है। तो ऑक्सीजन और बैलेंस हाइड्रोजन को बैलेंस कैसे करते हैं, वही सेम रूल जो हम लोग ने बचपन में पढ़ा था। क्या पढ़ा था अगर आपको याद होगा कि जो भी केमिकल इक्वेशन आता है हम लोग को लेफ्ट हैंड साइड देखना होता है कि कितने चीज है और राइट हैंड साइड देखना पड़ता है। तो अगर आप यहां पे देखोगे, ध्यान से देखना, तीन कॉपर है यहाँ पे, तीन कॉपर है यहाँ पे, तीन ऑक्सीजन है यहाँ पे, यहाँ पे कितने ऑक्सीजन है, एक ही ऑक्सीजन है, तो मतलब मुझे यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बराबर। तीन ऑक्सीजन है ना, थ्री मल्टीप्लाई बाय ओ, यहाँ पे तीन ऑक्सीजन कर दिया, ठीक है। अब दो नाइट्रोजन है यहाँ पे, दो नाइट्रोजन यहाँ पे, two multiply by three, six hydrogen है यहाँ पे, टोटल सिक्स हाइड्रोजन है यहाँ पे, और यहाँ पे भी three multiply by two automatically six hydrogen आ रहा है। मतलब इस तरीके से जस्ट मैंने यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई किया तो हमारा फाइनल इक्वेशन बन गया, that is three molecule of copper oxide plus two molecule of Ammonia gives three molecule of copper plus nitrogen plus three molecule of water. And ये जो मैंने लिखा है ये है आपका फाइनली बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन जो हमें करना था। इस तरीके से by using the oxidation number हमने उस चीज को बैलेंस करके दिखा दिया। क्लियर? देख पा रहे हो आप लोग कि कैसे हमने ये चीज किया है? बहुत इजी है दोस्तों, और आप लोग को पूरा उम्मीद है मेरा, मतलब मैं पूरा उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये चीज समझ में आ गया होगा। आपको एक से दो बार अगर आप देखोगे और जैसा जैसा मैंने स्टेप किया याद कर करके, ओए अक्षय चल ओपन है, पहला तो केमिकल इक्वेशन लिखना है, उसके बाद ऑक्सीडेशन नंबर देना है, वो सबके लिए सेम है। उसके बाद से हमारा ओए अक्षय चल ओपन है, जिसमें ओए में क्या था, सबसे पहले हमने ऑक्सीडेशन है कि रिडक्शन है वो पहचाना, उसको हमने लिखा, बराबर। उसके हिसाब से ओए अक्षय, अक्षय मतलब एटम के अंदर कितना चेंजेस है उसको किया, ठीक है, टोटल चेंज कितना हो रहा है वो किया, चल में ओपन है में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को बैलेंस किया। तो वापस से एक बार अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, मैं पूरा गारंटी के साथ बोल सकता हूं। तो इस तरीके से हमने पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करके दिखा दिया by using the oxidation number method. ये था हमारा सबसे पहला मेथड जिसको हम लोग Redox Reaction को हम लोग बैलेंस कर पाए। ओके, क्लियर। अब चलते हैं एक और रिएक्शन जो हमें पढ़ना है आज, जो कि है दोस्तों हाफ रिएक्शन मेथड, जिसको आयन इलेक्ट्रॉन मेथड भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? Ion electron method. अब ये आयन इलेक्ट्रॉन मेथड है क्या? अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो इसका जो रूल है वो भी मैंने बताया था, हाँ अक्षय चल ओपन है, उसका ओ अक्षय चल ओपन है, इसका हाँ अक्षय चल ओपन है, ये वाला आपको याद रखना है। लेकिन उसके लिए भी सेम प्रोसीजर है कि पहले आपको केमिकल इक्वेशन लिखना पड़ेगा, दूसरा आपको ऑक्सीडेशन स्टेट उसका लिखना पड़ेगा, तीसरे से चालू होता है कि आपको यहां पे आयोनिक इक्वेशन लिखना पड़ेगा। आयोनिक इक्वेशन मतलब उसके चार्जेस जो होते हैं ना वो लिखना पड़ेगा। आयन मतलब क्या होता है? चार्ज ना, तो वो आपको लिखना पड़ेगा। जिसका ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रहा होगा उसी का लिखोगे, बाकी नहीं लिखोगे। अब यहां से शुरू हो रहा है ओ अक्ष, हाँ अक्षय चल ओपन है, हाँ मतलब आपको सबसे पहले हाफ रिएक्शन लिखना पड़ेगा। ठीक है, अक्षय मतलब वही सेम कि एटम जो है उसको बैलेंस करना पड़ेगा, जिसका भी ऑक्सीडेशन है रिडक्शन हो रहा है। उसके बाद चल ओपन है मतलब चेंज करना पड़ेगा, जो भी बैलेंस है उसको चेंज करो। उसके बाद ओपन है मतलब ऑक्सीडेशन, ठीक है, हाँ ऑक्सीडेशन रिडक्शन हाफ रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। हाँ अक्षय चल, ठीक है, ओपन है, ठीक है, OH ये साथ में आ जाएगा ऑक्सीजन, हाँ ये वाला इसके साथ में एक रूल है, ये इसके साथ में आ जाएगा कंबाइन में, ये वाला OH है। ठीक है, तो चलो हम लोग सॉल्व करके दिखाएंगे आप लोग को बहुत ही बेहतरीन पर्टिकुलर। और ये थोड़ा सा और कंफ्यूजिंग हो सकता है ऑक्सीडेशन नंबर से, तो आप लोग को इस चीज को ज्यादा ध्यान से समझना पड़ेगा। अगर आप इस चीज को समझ जाओगे तो आपको और क्लियर मतलब क्लैरिटी जो है वो आपको मिलेगी। ठीक है, चले, ओके, एक सेकेंड, हाँ चलो अब इसको देखो, ये तो मैंने लिखा हुआ है, समझ लो पहले आपने केमिकल इक्वेशन लिखना है, आपने केमिकल इक्वेशन लिख लिया मैंने अच्छे से, क्योंकि अभी स्पेस कम पड़ेगा इसके लिए मैं वापस दोबारा नहीं लिखूंगा। ये मैंने क्या लिख दिया, केमिकल इक्वेशन लिख दिया। अब इसके ऊपर मुझे क्या करना है, ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो असाइन करना है। ठीक है, फटाफट से ऑक्सीडेशन स्टेट असाइन करते हैं। ब्रोमीन जो है वो क्या है, एक हैलोजन है, और हैलोजन का मैंने बताया था माइनस वन होता है, तो माइनस वन होता है ऑक्सीडेशन, माइनस वन है तो ये प्लस वन हो जाएगा। ठीक है, ऑक्सीजन होता है minus two, two multiply by minus two is minus four, तो ये हो जाएगा प्लस फोर। समझ में आ रहा है, बहुत ईजी है।
करेक्ट है कि नहीं? ऑक्सीजन होता है minus two, four multiply minus two minus eight होता है, हाइड्रोजन होता है प्लस वन, तो two multi plus one is two, तो देखो ये प्लस टू हो गया, ये आपका माइनस एट हो गया, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस सिक्स आएगा, मतलब सल्फर का कितना आ जाएगा, प्लस सिक्स आ जाएगा। कितना इजी है ना आइडेंटिफिकेशन, मतलब ये करना, ऑक्सीडेशन नंबर असाइन करना, ये तो मैंने कई बार सिखा दिया है, ठीक है। फिर ये वाला देखो, ऑक्सीजन का माइनस टू होगा, ठीक है, हाइड्रोजन का प्लस वन होगा, ठीक है, पोटेशियम का हमको ऑलरेडी पता है प्लस वन है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है प्लस वन है, लिख दिया, तो plus one potassium, plus one hydrogen, sulphur का मुझे पता नहीं है, मान लो पता नहीं है सल्फर का, ऑक्सीजन का फोर मतलब माइनस टू है, four multiply minus two is minus eight and equal to zero होना चाहिए। तो ये प्लस टू, सल्फर का ऑलरेडी निकाला हुआ है ना, तो डायरेक्ट लिख दो ना यार प्लस सिक्स, क्यों इतना दिमाग लगा रहा हूँ, प्लस सिक्स है सल्फर का, ठीक है, प्लस सिक्स आएगा भी, देखो ना प्लस सिक्स आएगा यहाँ पे, ठीक है, प्लस सिक्स आ गया सल्फर का। M N S O four, oxygen minus two होता है, सल्फर का प्लस सिक्स होता है, एम एन का, ठीक है, एम एन निकाला हुआ है, देखो प्लस फोर है, इसका भी आ जाएगा, करके देख लो, देखो करके देखोगे तो भी आ जाएगा आपको, ये माइनस एट और ये टेन, ठीक है ना, ये आपका आ गया कि ये आपका निकल गया आपका, ठीक है, M N S O four. अब नेक्स्ट है आपका H two O, H two O का भी आपको पता है ये माइनस टू होता है, ये प्लस वन होता है, और बी are to bromine है, अकेला है, बी are to पहली बात तो अकेला है तो जीरो हो जाएगा डायरेक्ट, जैसे मैंने आपको समझाया था ऑक्सीडेशन स्टेट या फिर oxidation number of a nascent या फिर आप बोल सकते हो एक पर्टिकुलर एटम का, तो वो जीरो हो जाता है। इस तरीके से हमने क्या कर दिया, पहला रूल केमिकल इक्वेशन लिखा, दूसरा रूल उसके ऊपर ऑक्सीडेशन स्टेट असाइन कर दिया। अब तीसरा रूल ये था हमारा, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे, तीसरा रूल था कि उसका हम लोग को आयोनिक इक्वेशन लिखना है जिसका भी ऑक्सीडेशन या रिडक्शन हो रहा है। तो सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि भैया ऑक्सीडेशन रिडक्शन किसका हो रहा है, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे देखोगे अगर आप, ठीक है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो potassium plus one plus one same है, magnesium plus four magnesium plus four same है, ठीक है। ब्रोमीन जो है, ये ब्रोमीन यहाँ पे माइनस वन है, इधर ब्रोमीन जीरो है, मतलब कहीं ना कहीं ब्रोमीन का माइनस वन से जीरो पे जाना मतलब पॉजिटिव की तरफ जाना, मतलब ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ब्रोमीन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो मतलब एक पता चल गया कि ब्रोमीन का हम लोग को करना है, ठीक है, और, और किसका हम लोग को करना है वो भी हम लोग को यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से, हाँ देखो एक छोटा सा मैंने गड़बड़ कर रखी है जो कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे Mn का जो है प्लस टू आएगा, देखो ये Mn था, लेकिन इस केस में जैसे हम लोग को एक चीज पता है कि Mn तो निकाला हुआ है ऑलरेडी, प्लस फोर लिखना पड़ेगा, लेकिन एक गड़बड़ क्या होता है, देखो अगर आप चेक करोगे तो इक्वल टू जीरो नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखो Mn का अगर मैं जो आपने यहाँ पे लिखा है प्लस फोर लिख दूं, S का प्लस सिक्स है, ऑक्सीजन का minus two multiply by four is minus eight है, इज इक्वल टू जीरो हो रहा है, ten minus eight is equal to zero नहीं होता है, तो यहाँ पे मुझे Mn के लिए प्लस टू लेना पड़ेगा। तो अगर मैं Mn plus two लूंगा, प्लस सिक्स सल्फर का है, माइनस एट ऑक्सीजन का हो गया, तो ये एट माइनस एट तभी तो जीरो हो रहा है, मतलब Mn का प्लस टू लेना पड़ेगा। और उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो आपको एक चीज पता चला कि Mn का प्लस फोर है, यहां पे प्लस टू है, तो प्लस फोर से प्लस टू पे जा रहा है, मतलब कहीं ना कहीं मेरे अंदर निगेटिविटी ऐड हो रही है, तो यहां पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो Mn का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, और ब्रोमीन का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। इससे एक चीज पता चला। तो इसको हम लोग आयन इलेक्ट्रॉन में लिखेंगे, जो कि हमारा रूल था कि हम लोग को क्या लिखना है, आयोनिक इक्वेशन लिखना है। तो आयोनिक इक्वेशन के हिसाब से हम लोग क्या लिखेंगे कि यहां पे जो K है और जो Br है, तो Br के पास नेगेटिव चार्ज आएगा और पोटेशियम के पास प्लस चार्ज आएगा, बराबर, प्लस के माइनस बी आर। और उसके अलावा हम लोग किसमें लिखेंगे, मैग्नीशियम के लिए लिखेंगे, सॉरी मैंगनीज के लिए लिखेंगे यहां पे, ठीक है। जो मैग्नीशियम Mn को क्या बोलते हैं, मैंगनीज बोलते हैं, करेक्ट है, उसको भी हम लोग लिखते हैं। चलो फटाफट से, ठीक है, लिखें। तो Mn एक तरफ है और एक तरफ है SO4, तो ये आपका Mn के पास प्लस टू चार्ज है और SO4 के पास माइनस टू चार्ज है, बराबर। यहां पे भी आप देखोगे तो Br के पास माइनस वन चार्ज है और K के पास प्लस वन चार्ज है। इस तरीके से हमने आयोनिक इक्वेशन लिख लिया, इसी को बोलते हैं हम लोग आयोनिक इक्वेशन। अगला रूल क्या बोलता है, आयोनिक इक्वेशन जैसे आप लिख लोगे उसके बाद आपको लिखना होता है हाफ रिएक्शन। क्या लिखना होता है, हाफ रिएक्शन। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे दोस्तों, हाफ रिएक्शन लिखेंगे। तो किसका लिखेंगे, पहले मैं ब्रोमीन का लिखता हूं हाफ रिएक्शन। देखो यहां पे ध्यान से, ब्रोमीन का हाफ रिएक्शन कैसे लिखूंगा। अब मुझे बताओ कि जो मेरा ब्रोमीन है, ठीक है ना, ये क्या है, माइनस वन है, और ये अगर डिसोसिएशन में जाता है यानी रिएक्शन में जाता है ब्रोमीन मेरा, तो क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बताओ, ये बी आर माइनस वन जो है इधर क्या बन रहा है, बी are to बन रहा है, ये हाफ रिएक्शन हो गया। अब ये क्या हो रहा है, जैसे मैंने बताया कि बी आर के केस में क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, तो मतलब ये आपका क्या हो रहा है, रिडक्शन। और रिडक्शन में क्या होता है दोस्तों, रिडक्शन में क्या होता है, एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर बी are to है, ठीक है ना, वो मैं बाद में लिखूंगा, लेकिन फिर भी अगर आपको पता है कि एडिशन होगा तो यहाँ पे एडिशन हो जाएगा। ये हो गया एक हाफ रिएक्शन। दूसरा हाफ रिएक्शन किसके लिए लिखूंगा, मैंगनीज के लिए लिखूंगा। लिखो यहाँ पे मैंगनीज, तो ये मैंगनीज क्या है यहाँ पे, यहाँ पे मैंगनीज क्या है, प्लस फोर है। अगर आप देखोगे ध्यान से तो मैंगनीज मेरा क्या है यहाँ पे, प्लस फोर है। तो MnO2 पूरा लिखना है तो आप पूरा लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। MnO2 पूरा लिखना है पूरा लिख सकते हो, कोई कोई परेशानी नहीं है। तो मैंगनीज प्लस फोर है, वहां जाने के बाद Mn क्या हो रहा है, मैंगनीज क्या हो रहा है, प्लस टू में जा रहा है, मतलब ये प्लस फोर से प्लस टू में जा रहा है। तो प्लस फोर से प्लस टू में जब जाता है कोई, यानी कि मेरे पास चार पॉजिटिव था, अब मेरे पास मैंने क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉन को कहीं ना कहीं लूज किया, तो लूज हो रहा है इलेक्ट्रॉन, मतलब कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो ये मैंने लिख दिया हाफ रिएक्शन। ये हमने पढ़ा था कि नहीं Redox Reaction, जब हम लोग स्टार्टिंग में पढ़ रहे थे electron transfer by redox reaction, पहला या दूसरा लेक्चर में, तो वही चीज है ये, ठीक है। तो ये मैंने स्टडी कर लिया यहां पे, कोई परेशानी यहां तक तो कोई दिक्कत मुझे नहीं हुई होगी। अब यहां पे अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये मैंने कर लिया, हाँ अक्षय, हाँ कर लिया, हाफ रिएक्शन लिख दिया, अक्षय की बारी है, ठीक है। एटम बैलेंस जिसका ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहा होगा, मतलब एटम बैलेंस करना पड़ेगा।
ठीक है, तो चलो एटम बैलेंस करते हैं। ठीक है, ऑक्सीडेशन या रिडक्शन जिसका हो रहा है तो इस पे रिडक्शन हो तो एटम बैलेंस करो। तो ये बी आर टू है तो प्लस टू इलेक्ट्रॉन भी होगा यहाँ पे, तभी तो बैलेंस होगा, टू इलेक्ट्रॉन होगा तभी बैलेंस होगा। और यहाँ पे एम एन टू है, प्लस टू लाना है मुझे, एम एन प्लस फोर है, तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दो इलेक्ट्रॉन को लूज करना पड़ेगा, यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन माइनस आ जाएगा, बराबर ना, two electron minus plus four, four minus two is two, तभी तो यहाँ पे टू आया। तो इस तरीके से हमने क्या किया, यहाँ पे बैलेंस करने की कोशिश कर दी। करेक्ट है कि नहीं? हो गया तो हाँ हो गया, अक्षय हो गया। ठीक है, चेंज को बैलेंस करो, तो हमने क्या कर दिया यहाँ पे, जो हमारा जो बैलेंस था उसको हमने चेंज करने की कोशिश की है। ठीक है, चलो अब यहां पे वापस से मैं सेम इक्वेशन लिख रहा हूं, बैलेंस जो केमिकल इक्वेशन है हमारा पूरा का पूरा लिख रहा हूं वापस से, K B R plus M N O two plus H two S O four gives K H S O four plus M N S O four plus H two O plus B R two. यह हमने लिख दिया, मतलब वापस से हमने सेम केमिकल इक्वेशन को यहां पे लिख दिया। करेक्ट है, यहां तक कोई परेशानी आप लोग को नहीं हुई होगी। अब जैसे मैंने आपको यहां पे बताया, क्या बताया था आप लोग को कि यहां पे हम लोग को करना क्या है, हमारा ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन को हाफ रिएक्शन के हिसाब से बैलेंस करना है। करेक्ट है कि नहीं? करेक्ट है कि नहीं? चलो अब कैसे बैलेंस करेंगे, अगर यहां पे आप देखोगे तो ऑक्सीजन यहां पे कितने हैं, दो है, बराबर चार है, कितने हो गए? हाँ, एक और चीज, एक और चीज हम लोग को क्या करना है, अगर आप देखोगे ना, हम लोग का जो ध्यान से प्रोसेस अगर आप देखोगे तो आप लोग को वो चीज समझ में आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देना तो आप लोग को वो चीज बहुत ही आराम से समझ में आ जाएगा। तो यहां पे जब हमने केमिकल ये इक्वेशन को जो लिख लिया है दोस्तों, उसके बाद हमें ये चेक करना होगा हमारा जो अगला रूल है, जैसे कि हम लोग को पता है कि हमने ये क्या कर लिया कि एटम को बैलेंस कर दिया, एटम को हमने बैलेंस किया, उसके बाद हमने ये देखना है कि जो भी चेंज हो रहा है उसको हम लोग को बैलेंस करना है। तो चेंज को बैलेंस करो। अब चेंज को हमने बैलेंस करने के लिए यहां पे जब टू इलेक्ट्रॉन्स लिखा हुआ है एडिशन में, मतलब क्या हो रहा है यहां पे कि यहां पे जो क्या हो रहा है टू इलेक्ट्रॉन्स यहां पे ऐड हो रहा है, तो उसको मुझे बैलेंस करने के लिए मुझे यहां पे टू इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और अगर मैंने यहां पे टू को ब्रोमीन को टू से मल्टीप्लाई किया है तो इस ब्रोमीन वाले पार्ट के लिए मुझे यहां पे भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, ये समझ में आ गया। अब जो हमारा अगला रूल है, अगला रूल ये बोलता है कि balance the oxidation and reduction of half reaction. ठीक है, तो हमने ऑक्सीडेशन और रिडक्शन जो हाफ रिएक्शन का था उसको हमने बैलेंस कर दिया। यहां पे बैलेंसिंग की जरूरत है नहीं है, ऑलरेडी ये बैलेंस हो चुका है, इसको हमने बैलेंस कर लिया। उसके बाद हमारा रूल ये बोलता है कि बैलेंस करो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को, मतलब सीधा सीधा हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीजन और जो हाइड्रोजन होगा उसको बैलेंस कर लेंगे। लेकिन रूल ये भी बोलता है कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को बैलेंस करने के पहले आपको यह चेक करना पड़ेगा कि बाकी के जो अदर एटम्स है वो ऑलरेडी बैलेंस हो चुके हैं या नहीं। अगर वो बैलेंस नहीं है तो सबसे पहले उसको बैलेंस करो, फिर जाके ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के ऊपर आओ। तो यहां पे हम चेक करेंगे, यहां पे कैसे चेक करेंगे, यहां पे दो पोटेशियम है, यहां पे एक ही पोटेशियम है, करेक्ट। देखो यहां पे दो पोटेशियम है ना, यहां पे है एक ही पोटेशियम, तो यहां पे हम लोग को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फिर यहां पे दो ब्रोमीन है, ब्रोमीन बी आर टू है ऑलरेडी, दो है। मैग्नीशियम एक है यहां पे, यहां पे मैग्नीशियम भी एक है, कोई दिक्कत यहां पे नहीं है। उसके अलावा यहां पे अगर आप देखोगे तो सल्फर एक है यहां पे, लेकिन यहां पे सल्फर है two multiply by one, two sulphur, और यहां पे एक वन, तीन सल्फर है। तो यहां पे तीन सल्फर है, यहां पे एक ही सल्फर है, बहुत नाइंसाफी है, तो मुझे यहां पे भी तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब ये भी तीन सल्फर बन गया। अब मैंने पोटेशियम को, ब्रोमीन को, मैंगनीज को और सल्फर को बैलेंस कर दिया, जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के अलावा अलग एलिमेंट थे, अलग एटम्स थे, उसको मैंने बैलेंस कर दिया। अब सीधा सीधा लास्ट में मैं क्या बैलेंस कर दूंगा, मेरे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बैलेंस कर दूंगा। तो सबसे पहले इस केमिकल इक्वेशन को वापस से मैं लिख लेता हूं, ठीक है, तो है वो तो two K B R plus M N O two plus three molecules of H two S O four gives two molecules of K H S O four plus M N S O four plus H two O and plus B R two. ये हो गया हमारा केमिकल इक्वेशन। एंड फाइनली इसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन भी देख लो, left hand side right hand side balance कर दो, तो जो आएगा प्रोडक्ट वो हमारा फाइनल बैलेंस्ड इक्वेशन होगा, ठीक है। तो चलो हम लोग इसको बनाते हैं। अब देखो यहां पे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को ही देखना है, तो यहां पे दो ऑक्सीजन बराबर, यहां पे देखो दो ऑक्सीजन है, करेक्ट है, क्लियर। यहां पे four oxygen multiply by three, four three twelve और ये टू, टोटल ऑक्सीजन कितने यहाँ पे चौदह ऑक्सीजन है, यहाँ पे टोटल चौदह ऑक्सीजन है, ठीक है। यहां पे कितने ऑक्सीजन है देखो, two multiply by four, four two eight oxygen यहां, यहां पे फोर ऑक्सीजन, ठीक है, और यहां पे एक ऑक्सीजन, मतलब आठ चार कितना हो गया बारह और एक तेरह ही हो रहे हैं, कुछ गड़बड़ है, ठीक है। यहाँ पे चौदह ऑक्सीजन है, वहां पे तेरह ऑक्सीजन है, कुछ तो चेंजेस हम लोग को देखना पड़ेगा कि हमने क्या चेंजेस यहाँ पे करना है, ठीक है ना, वो चीज आपको ध्यान से समझना पड़ेगा। चलो चेक करते हैं, मतलब यहां पे चौदह ऑक्सीजन हो रहा है, यहां पे हो रहा है चार दूनी आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह, तेरह ही ऑक्सीजन है, मतलब एक और ऑक्सीजन यहां लगेगा। तो एक और ऑक्सीजन लगाने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, इस H2O को यहां से मैं टू से मल्टीप्लाई कर सकता हूं। तो टू से मल्टीप्लाई किया ऑक्सीजन, तो यहां पे दो ऑक्सीजन, यहां पे चार छह हो गया, और ये आठ चौदह यहां पे, चौदह यहां पे, इस तरीके से मैंने ऑक्सीजन को बैलेंस कर दिया। ओके, अब मेरा आता है हाइड्रोजन को बैलेंस करना। तो हाइड्रोजन किधर है देखो, इसमें ये three H two, three multiply by two six hydrogen यहां है, दो हाइड्रोजन यहां, दो और चार यहां पे, दो प्लस चार छह, मतलब यहां पे भी छह, यहां पे भी छह। तो इस तरीके से हमने इस पूरे केमिकल इक्वेशन को बैलेंस कर दिया, हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गया। तो जो फाइनल प्रोडक्ट आता है उसको एक ही बार लिख दो, that is two K B R plus M N O two plus three molecules of H two S O four gives two molecules of K H S O four plus M N S O four plus two molecules of water plus bromine B R two, and this is the final balanced chemical equation जो हमें फाइंड आउट करना था, और इस तरीके से हमने इसको बना दिया है, बैलेंस कर दिया है। तो ये जो मेथड हमने यूज किया वो हमारा हाफ रिएक्शन वाला मेथड था, जिसको हम लोग आयन क्या बोलते हैं, आयन इलेक्ट्रॉन ना, ion equation, ion electron method भी हम लोग कहते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको सॉल्व करके दिखा दिया। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बैलेंस द Redox Reaction, तो अगर कोई चीज नहीं दिया है तो आप ऑक्सीडेशन से कर लो या तो इससे कर लो, हाफ रिएक्शन से कर लो, दोनों ही इजी है। ये थोड़ा और कम समय लगता है, लेकिन थोड़ा सा इसमें कंफ्यूज ना हो जाओ हाफ रिएक्शन में, उसका ख्याल रखना बस, और कुछ नहीं है। समझ में आ गया? तो यही था दोस्तों हमारा आज का लेक्चर, जिसमें हमने बेहतरीन तरीके से आप लोग को ऑलमोस्ट सभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग थी इस चैप्टर के, जो कि था स्टॉक नोटेशन और जो था Redox Reaction को बैलेंस करना, both the with the help of oxidation number method and the ion, जो इक्वेशन मेथड था, आयन इलेक्ट्रॉन मेथड था, जिसको हाफ रिएक्शन भी बोलते हैं, ये हमने करा दिया। इसी के साथ आज का लेक्चर वीडियो को एंड करते हैं। बस एक और लेक्चर में लाऊंगा होपफुली, और उसके बाद जो ये चैप्टर है उसको कंप्लीट हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताना कि नेक्स्ट कौन सा आपको चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। चलो आज के लिए इतना। ये वीडियो कैसा लग रहा है आप लोगों को जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ, और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.